गुड मॉर्निंग स्टुडेंट गया गाइडेंस प्रोग्राम के ताथ मैं डॉक्टर विवेक कुमार सोनुलाल बर्णवाल गल्स प्लस्टू स्कुल में मैं प्लस्टू सिख्षक हूँ आज बच्चो मैं जोग्राफी के नेक्स चेप्टर के इंपोर्टेंट पॉइंट और कोश्चन के विशे में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ठीक है आज का जो टॉपिक है भूमी संसाधन एवं जल संसाधन है पूछले कलास में मैं ने बताया था संसाधन मनुस्यों की आवसक्ता को जो पूर्ती करता है उसे संसाधन करते हैं भूमी संसाधन हम यहां पहले लेते हैं बचो तो भूमी संसाधन जो है भारत के संदर्व में देखेंगे तो करीब करीब 32.8 लाक वर्ग स्क्वाइर किलोमेटर में भूमी संसाधन भारत के कंटेस्ट में फैला हुआ है ठीक है उसका जिसमें 43% मैदानी भाग है 30% परवतिय भाग है और 27% पठारी भाग है यहां एक जानकारी मैं देदू बच्चों यह जो निकाला गया है भारत के 93% भूमी के सर्वे के आधार पर निकाला गया है और 7% जो है वो पाकिस्तान और चीन के कबजे में जो भू भाग है उस का परतीशत नहीं निकाला गया है ठीक है इसके आधार पर हम लोग भारत के भूमी के जो मिर्दा संसाग है उसको 6000 भागों विवाजित किये हुए है ठीक है यह ज्येनदा काली मिर्दा के लाल मिर्दा लेटराइट मिर्दा मि kardeşim रगिस्तानी और प्रवत्यय मिर्दा हैं ठ जलोड मिर्दा एवं काली मिर्दा ठीक है जलोड मिर्दा जलोड मिर्दा किसे कहते हैं ये एक्जाम में पूछ सकता है जलोड मिर्दा के संदर में जलोड मिर्दा का पुन रूप से विवरन दीजिए तो जलोड मिर्दा के विसे हम लिखेंगे कि भारत की ब्रह्मुपुत् गंगा और सिंदू नदी और उनकी सहायक नदीयों के दोरा लाए गए मलवों के तहत और सादों के तहथ जो मृदा का निर्मान हुआ है उसे जलोड मृदा कहते है ठीक है यह मिरदा जलोड मिरदा भारत में मुख्य रूप से जो है भारत के मैदानी परदेश ये आपको गुजरए ये पंजाब, हर्याना, उत्तर परदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और आसाम में फैला हुआ है यहाँ पर प्रस्ण आता है बच्चों, अक्सर हाँ लगुतर ये प्रस्ण आ जाए या अब्जेक्टिव में आ जाए कि भारत की जलोड मिर्दा किन किन राजियों में फैला हुआ है आया है पिछले वर्स और आने के भी पून संभावना है जलोड मिर्दा के विसे में देखते हैं, जलोड मिर्दा की उम्र के आधार पे दो भागों में जलोड मिर्दा को बाटे है उम्र के आधार पे, यानि की जलोड मिर्दा का जैसे जैसे निर्मान हुआ तो जलोड मिर्दा दो परकार के बांगर मिर्दा और खादर मिर्दा बांगर मिर्दा जो है वो पुरानी जलोड मिर्दा है जबकि खादर मिर्दा जो है वो नवीन जलोड मिर्दा है ठीक है यहाँ पर प्रस्न आता है लगू उतर ये प्रस्न में कि बांगर मिर्दा और खा खादर मिर्दा नभीन जलूर मिर्दा है बांगर मिर्दा में कंकड और बजरी पाए जाते हैं जबकि खादर मिर्दा जो है महिन कनो का होता और यह काफी उपजाओ होता है ठीक है इनका छेतर बता देंगे अभी अभी हम आपको बता चुके हैं पोड़ इसमें पोटेसियम हास्पुरस और चुना की प्रधानता होती है ठीक है और इसमें नाइट्रोजन अजयवी पदार्तों की कमी होते जिसके लिए हम लोग उरवरक का उपयोग करके यहां पे किरसी करते हैं उसके बाद बच्चों सबसे इंपोर्टेंट दूसरा मिर्दा है तो वह है काली मिर् रेगूर मिर्दा ठीक है यह भारत के किन छेत्रों पायाता है तो भारत के दक्कन पठार दक्कन लावा पठार में यह पायाता है भारत के जो यह दचनी भाग है न मुखिरूप से यह महराश्ट में ठीक है मद्द परदेश में आंदर परदेश में और गुजरात में यह क आज़ेए काली मिर्दा का निर्मान जो हुआ है बच्चों ये ज्वाला मुखी के बेसार चटानों के टूटने से हुआ है काली मिर्दा का रंग काला क्यों है ये सवाल आता है aluminium और law is की मात्रा कारण काली मिर्दा का रंग काला है ठीक है इसका च्छेतरम बता चुके हैं आप लोगों को देखो बचो ये भारत का map है हमने बताया अभी अभी कि काली मिर्दा और जलोड मिर्दा भारत के संदर में आपके एक्जाम के संदर में बहुत ही important question है तो यह जो मैप देख रहे हैं यह जो है आपका यह जलोड मिर्दा का छेतर है और यह जो देख रहे हैं यह पार्ट जो है यह काली मिर्दा का छेतर है यहां पे महरास्ट गुजरात और अरुनाचल परदेश वेगरा है ठीक है और ये आपका ये है ठीक है हम लोग देखते हैं काली मिर्दा के बाद बच्चों लाल मिर्दा को देखते हैं लाल मिर्दा को भी लाल मिर्दा को फीली मिर्दा भी कहते है ठीक है नेक्स जो है लेटराइट मिर्दा है लेटराइट मिर्दा लेटराइट मिर्दा का क्या गुन है लेटराइट मिर्दा में हुमस और हुमस की मातरा बहुत कम होती है ये इसका कारण है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा टेंपरेचर तापमान होता है बारिस भी बहुत ज्यादा होती है जिसके कारण बारसा बन यहां बहुत ज्यादा पाए जाते हैं ठीक है ठीक है बचों तो यहां पर हम लोगों ने मिर्दा देख लिया उसके बाद हम लोग देखते हैं भूचरन मिर्टी का कटाओं मिर्दा तो हम लोग पढ़ लिए मिर्दा का देख लिए अब इसमें इसका जो है बहुत तो बड़ा डीमैरिप है कि मुझा की मिलदा क भूछरानण बहुत तेजी से हो रहा है ठाव सी तो भूछरनी यह दिखना भूछरन जोraphic सकता है और भूमी का कटा टाव हम लोग सभी जानते हैं तो यहां पर बच्चे थोड़ा से चंश्ड हुआते हैं तो भू कुछता यह carbon होता कैसे एक्जाम में आपका बूच्रण के मिशमें लगोतर प्रसन पूषता है तो भूच्रण होता कैसे warto कामम पर्मुख कारण है कि बहते हुए जल के कारण धिकное जैसे नदी पर्मुख कारण हो व उसके समुदरी लहरों के द्वारा भूचरन होता है फिर जो है हिमानी के कारण भी भूचरन होता है ठीक है एक बहुत सारे और भी कारण हो सकते हैं जैसे कि पहाडों के उपर परवतों के उपर भी भूचरन वहां से भूमी की मिटी का गिरना नीचे गुर्तवा कर से गुर् भूछरन से हमारी भूमी की उर्वडा सक्ती समाप्त होने लगती है ठीक है भूछरन से बहुत बड़ा का डिमेरिट है कि भूछरन से हमारी भूमी की मिर्दा मिर्दा की जो है उर्वरा सक्ति समाप तुने लगती ये तो प्राकिर्तिक रूप से हो गया मानों के कारण भी भूछरन हो रहा है मानों के किस कारण से भूछरन हो रहा है मानों बनों को बहुत तीजी से काटे जा रहा है जंगल पीड पौदे हम लोग जानते हैं कि मिट्ट के कटाव को रोकता है अब मनुस उसे काट रहा है मनुस जानवरों के अतिपसु चारण से भी भूछरन हो रहा है खनन के कारे से हो रहा है रासाइनिक उर्वरक का हम लोग क्रिसी में बहुत ज्यादा उप्योग कर रहे हैं जिसके कारण भूमी का निमनी करन हो रहा है उसकी अतिपसु चारण गुजरात राजस्थान मद्य परदेश और महाराश्ट में रटलो आप लोग एक्जाम में आने की पूर्णी सवापकूर्ण संभावना है दूसरा कोश्चन आता है कि अधिक सिचाई के कारण किन राज्यों में भूमी का निमनी करण हो रहा है वो है पंजाब हरियाना और पश्चिम उत्तर परदेश ठीक है पूरा उत्तर परदेश नहीं उत्तर परदेश का पश्चिमी भाग एक्जाम में अक्सर आएगा कि आपको अधिक सिचाई से कौन से राज्यों में जो है भूमी का निमनी करण हो रहा है एक प्रस्ण और आजा रहा है आजकल कि मिर्दा का पियेच मान सबसे उत्तम कौन सा होता है तो मिर्दा का पियेच मान जो सबसे उत्तम होता है वो साथ होता है जैसे ही पियेच मान साथ से नीचे कम होगा तो मिर्दा में अमली करण बढ़ जाएगा ठीक है, अमलियता मृर्दा का बढ़ जाएगा और जैसे ही P.H.M. साथ से बढ़ेगा तो मृर्दा में छारियता बढ़ जाएगा ठीक है बचो, इसे भी आपको याद रखना है ठीक है, इसे भी आपको याद रखना है अब जो है मिर्दा का तो हम लोग उपयोग दोहन कर लिए हर संसाधन का हम लोग दोहन कर रहे हैं उसके पीछे हमारी जनसंख्या बहुत बड़ी जिम्मेवार है तो अब जो है भुगोल बेता, परियावरन बेद क्या चाहा रहे हैं कि मिर्दा का जो दोहन, अत्यधिक दोहन हो रहा है उसकी संरक्षन हो जाए तो मिर्दा के संरक्षन पे बहुत सारा काम हो रहा है मिर्दा का संरक्षन कैसे होगा उसका निमनी करण को बचाईए, मिर्दा के निमनी करण को बचाईए तो मिर्दा के निमनी करण को बचाने के लिए फसल चक्रण का कारे सबसे ज़्यादा महत्पुन होता है क्या करते हैं किसान हर साल गेहूं, चाबल, आलू, सबजी इत्यादी का उत्पादन कर लेते हैं और क्या हो रहा है भूमी का उर्वरा सक्ति घटते जा रहा है तो उसमें आप दलहन और तिलहन का खेती कर दिजिएगा दलहन और तिलहन का जैसी खेती करते हैं तो उसमें नाइट्रोजन का स्थिरी करण हो जाता और भूमी की रुवरा सक्ति बढ़ जाती है तो फसल चक्रण से भूमी की रुवरा सक्ति को बचा जा सकता है दूसरा है ब्रिक्षा रोपन जो मनुस्यों ने ब्रिक्षों को काट कर उसे काट दिया उसे ब्रिक्षा रोपन फिर से करेगा तो भूमी का छरण वहाँ समाप्त हो जाएगा उसके बाद भूपरिस्टीएजल अंडरगराउंड वाटर जो है बच्चों उसका लेवल बढ़ना होगा अंडरगराउंड की वाटर के लेवल बढ़ने से मिट्टी के निमनी करण की निमनी करण जो है वो कम होजाती है और सबसे महत्तोपुन बात जो कि एगरिकल्चर में बहुत तहीं से बड़ा है रासाइनिक उर्वरक की प्रचलन रासाइनिक उर्वरक के प्रचलन को कम करके जैविक उर्वरक के प्रचलन को बढ़ाना होगा और बढ़ाया जा रहा है ठीक है क्या करते हैं किसान एक किलो यूरिया के जगा पांच किलो यूरिया डाल देते हैं या पांच किरोग की इसी तरह के रासाइनी कुर्वरा को डाल देते हैं अधिक से अधिक उत्पादन करना चाहते हैं और उसी का उसी का नतीज़ा है कि भूमी का निमनीकरन हो रहा है और इस तरह या आज के जमान में इतनी खतरनाक खतरनाक रासाइनी केमिकल यूज हो रहा ह है कि हमारी ecosystem पिर्थवी का ecosystem जो है तूट रहा है पिर्थवी का ecosystem तूटने के कारण जो है बहुत सारे जीव जन्तु माइक्रो और्गनिज्म मिट्टी के अंदर जो है वह समाप्त हो रहा है जैसे कि मेढग मेढग का प्रजनन सक्ति समाप्त हो रही है क्यों कि एक एल्डरिन नाम का chemical होता है जो रसाइन खेतों में उप्यों किया जाता है एल्डरिन नाम के chemical से मेढग की प्रजनन समाप्त हो रही है मेढग क्या करते हैं किड़े मकोड़ों को खा जाते हैं कीट फटंगों को खाते हैं और मेडग के मरने से समाप्थ होने से खेतों में कीट फटंगों का संख्या बढ़ते जारा और कीट फटंगे कीट फटंगे क्या कर रहे हैं हमारे फसलों को खा रहे हैं तो क्या हो रहा है यहां पर हो रहा है कि हमारे जो हमारे जो है हैं बहुत सारे जीव जनतु समाप्त होते जा रहे हैं हमारा जो हरा भरा भरा था माहौल प्राकिर्तिक एको सिस्टम वो सारा का सारा समाप्त हो जा रहा है ठीक है मिर्दा को मिर्दा छरन को किसी बचाने के लिए सौपानिक किसी भी कर सकते हैं आकर्षान कर भी रहें पठारी परवाज परवतिय चथ्छेतरों में ठीक है ठीक है ठीक है यहां तक समझने में कोई परशानी नहीं है अब हम लोग अब हम लोग नेक्स जल संसाधन पर देखते हैं ठीक है जल संसाधन किसी भी संसाधन को बच्चों समाप्त करने में उसका दोहन करने में हमारी जन संक्या सबसे बड़ी जिमेवार है जन संक्या इतनी जञादा भारत की बड़ गई है हर एक संसाधन का हम लोग बहुत ज़ादा दोहन कर रहे है जल संसाधन तो बच्चों ऐसा संसाधन है जो हमें जीवन भी देता है और हमारा जीवन समाप्त भी करता है प्राचीन काल की सबेता से लेकर आधुनिक काल की औदोगी करन तक जो है नदी बेसिन के किनारे हुआ है ठीक है उसी तरह जीवन को समात करने में बाढ सुखे का बहुत बड़ा प्रभाव रहा है भारत के संदर में देखते हैं पूरे पृत्वी के संदर में हम देखते हैं तो जल संसाधन पृत्वी के तीन चौथाई भागों में फैला हुआ है यहां से प्रस्ण आता है यहां से प्रस्ण आता है कि पृत्वी को निला गरा क्यों कहा जाता है या किस गरा को निला गरा कहा जाता है क्यों कहा जाता है ठीक है तो पृत्वी में तीन चौथाई जल अस्थल खंड की संख्या 40% है जबकि दक्षनी गुलार्द में अस्थल खंड की संख्या मात्र 20% है यानि दक्षनी गुलार्द में 80% जल है ठीक है तो इसे हम लोग दक्षनी गुलार्द को जलिय गुर्दाद भी करते है ठीक है पिर्थिवी पर जल का सुरोत क्या क्या है बच्चों हम लोग दी रहे हैं देख रहे हैं तो पिर्थिवी पर जल का सुरोत मुख रूप से चार है महासागरिय जल बायुमंडलिय जल भूप्रिष्टिय जल भूमिगत जल भूप्रिष्टिय जल और भूमिगत जल है मनुस्री के उपयोग के लाइक जल है सुद्ध जल है, मीठा जल है जिसका हम लोग उपयोग कर रहे है ठीक है, तो जल सरोथ पूछ देते हैं एक्जाम में आपके आता है, आया है जल सरोथ मनुस्री का क्या है, हमारा जल सरोथ क्या है, ठीक है तो हम यहाँ पर लिखेंगे भूप्रिष्टिय जल भूमिगत जल ही हमारी मुख उपयोग की हमारी जल संसाधन का उपयोग जल संसाधन का उपयोग हम लोग कैसे करते हैं किस चीज में करते हैं तो एक्जाम में आता है जल संसादन का सबसे ज़्यादा उपयोग कहा हुआ सिचाई में तो जल संसादन का सबसे ज़्यादा उपयोग सिचाई में फिर उद्योग में फिर उर्जा उत्पादन में फिर ग्रियकार में और फिर अन्य चीजों में ग्रियकार में तुम लोग जान रहे हैं किस चीजों म उप्योग हो रहा है तो यहां पर दो एक एक लाइन लिखते हुए बढ़ना है किसी चाई में सबसे ज्यादा उप्योग हो रहा है उद्योग में उसके बाद से जल संसादन का उप्योग हो रहा है फिर उर्जा उत्पादन में हो रहा है उर्जा उत्पादन में परमानू पर अने कारे में मतस्य पालन यातायात जल क्रीडा इत्यादी हम लोग करते हैं उसके बाद बच्चो भारत के संदर्व में हम देखते हैं कि प्रती बैक्ती जल की उपलब दिता घटते जा रही है दिन परते दिन और बहुत तरी से घट रही है ये बता रहा है कि आपके हाँ जल संथा है 5177 घन मीटर प्रती बैक्ती था वह आज के 2011 में 1544 है जो कि 2025 आते आते 1342 रह जाने की संभावना है ठीक है ये संभावना है हो सकता उससे भी कम हो जाए ठीक है ये भारत में प्रती बैक्ती बारसिक जल की घटी उपलब दिता है अब आज आईए जल संकट पे देखते हैं जल संकट किस तरह की जल संकट है जल संकट मातरात्मक हो सकती है और गु गिरते जा रहा है क्यों गिर रहा है वह अंडर्ग्राउड वाटर का लेवल क्योंकि सहरी छेतरों में पक्के मकान सडक के कारण जो है वर्सा का जल वो अंडर्ग्राउन जमीन कें अंदर नहीं जाके उत्ते जिसे बहतें नदिनालों से होते वो हम साघ्रों में मिल जा रहा हैं उसके भाद मिठे जल की कमी हो जा रही है हम लोगों खृत Juckt मातरात्म करूप से घंटे जा रहा है इसके गुनात्मक क्या है हमने अभी इन से श्टम रूंक्त कम हम लोग बहुत ज्यदा उपयोग कर रहा है जिसके कारण उसकी जो है छो वो रसाइनी कुर्वरक क्या होता है बारिस के जल के साथ भूमी के अंदर चला जाता है और अंडर ग्राउंड वाटर या वहां से नदी नालों में चला जाता है तो नदियों का पानी को वो प्रदूसित कर देता है तो क्या हो रहा है अंडर ग्राउंड वाटर प्रदूसित आर्षनिक एक ऐसा तत्व है जो कि कैंसर को जन्व देता है कि यहां पर सवाल पूचता है कि बिहार-पश्चिंभाल में किस रसाइन एक ऐस container कोakterist का मी पढ़ गया है पानी मैं कौन सब्सक्रां जान साथ परड़ गया है तो इसके बाद बताएं आपको कि फ्लोराइट की मातरा दिली रायस्थान में बहुत तेई से बढ़ी है ठीक है उसके बाद हम लोग देखते हैं जल संरक्षन और प्रवंधन की जल संरक्षन प्रवंधन जाखतों जल शंकट में है ये इसka रच्छन और प्रबंदन भी होना चाहिए ठीक है तो जल संसाधन का संड़क्छन और प्रबंदन के लिए भारत सरकार ने राष्टिये जल संसाधन परिशद की अस्थापना 1987 इसवी में की थी इसका क्या काम था? इस परिशद का क्या काम था? जल की उपलव देताना को बढ़ाना है जल को प्रदूसन से बचाना प्रदूसित जल हो गया तो उसको स्वख्ष बनाना और जो सबसे ज़्यादा हम लोग सी चाहिए में कर रहे हैं जल का उपियोग तो सीचाई में इतना ही जल का उपियोग करें जितना की जरूरत है उसके लिए क्या किये नए नए टेकनिक का उपियोग टेकनलोजी का डेवलपमेंट सीचाई में किया गया किस तरह का टेकनलोजी सीचाई के लिए किया गया लिफ्ट फुहारों की तहथ सिचाई, सीड़ी नुमा खेत बनाके हम लोग उसके तहथ सिचाई करना सुरू कर दिये। उसके बाद बरसा के जल को हम लोग बांध के रूप में बांध कर रखें। बांध बनाकर उसे एक जगार रख दिये। या फिर कुवां, तालाब, पोखरा, चेक डेम बनाकर हम लोगों ने जल को सुरक्षित रखा। उसके अलावा भूमी जल जहां कि सहर में पके मकान और पके रोड के कारण भूमी जल का जो है अंडरगांड वाटर का लेवल घंटे जा रहा था। वहां पर हम लोगों ने सहरों में क्या कर दिया कि अब सभी सहरी छेत्रों में मकान छत के ऊपर बरसा जल को सुरक्षित रखकर और उसे एक पाइप के द्वारा जमीन के अंदर डालना है। तो उसे क्या हुआ अंडरग्रांड लेवल अंडरग्रांड वाटर लेवल जो है सहरों का वो बढ़ने लगा। ठीक है बचों तो यहां पर जलस अंसादन हम लोगों ने देख लिया। अब इससे प्रस्ण किस तरह से आते हैं एक्जाम में उस पर हम लोग देखते हैं। तो एक दिर्गुतर यह प्रस्ण है बहुत देशिये परियोजना से आप क्या समझते हैं। बहुत देशिये परियोजना या इसे बहुत देशिये नदी घाटी परियोजना भी कहते हैं बहुत देशिये परियोजना का मतलब हो गया बहुत सारा उद्देश एक काम बहुत सारा उद्देश तो नदी में एक बांध बनाकर उस उद्देश को पूरा किया जाता है और यह प्रधान-मंत्री थे कहें थे कि बहुत देश्य प्रयोजना जो है आधुनिक भारत का मंदिर है यह संटेंस पूचता है आधुनिक भारत का मंदीर किसने कहा था यह आपजेक्टिव में तो सिचाई के लिए नहर निकाला गया जो नधी नदी बंद बना बांथ से बहुत सारे नहरे कालकर सिचाय के लिए उपलब्द कराया बिद्धूत उत्पादन भी बहुत देशी प्रयोजना पर होने लगी ठीक है उद्योग के लिए जला पूर्ती ठीक है उसके परिवहन का भी जो नहार हम लोग बना उस नहार से हम लोग परिवहन भी करने लगए उसके बाद नदी में उस नहर में मतस्थी पालन भी शुरू हो जाता है तो एक नदी और उसकी इतने सारे उद्धेश ठीक है ना यह आपको बहुत देशिये प्रयोजना का मुख्छ मुखी सोच था भारत में अनेक बहुत देशिय परियोजना का निर्मार हुआ आजादी के बाद भारत में सबसे पहला बहुत देशिय परियोजना का निर्मान हुआ उसे दामोदर घाटी नदी परियोजना काते हैं ये दामोदर नदी पर हुआ ठीक है उसके बाद जो है सोन गाटी परियोधना 1874 में हुआ उन नदी पर आपके बिहार में बिहार में हुआ ये सवाल इसमें से आएगा नेक्स चेप्टर में इसके बिश हम बताएंगे ठीक है सोन नदी गाटी का 1874 में अंग्रेजों ने इसे बनाया था लेकिन उस समय सिचाई के उद्देश से बनाए गया था इसका फिर से इसमें बिजली उत्पादन के लिए कुछ सैयंत्र लगाए गया है उसके बाद एक बहुत देशिये प्रियोजना सरदा सरोवर बांध जिसे नर्मदा बचाव आंदोलन में मेधा पाठिकर महोदे ने तो बहुत देशिये प्रियोजना का क्या समस्या है कि नदी प्राकिर्तिक नदी प्राकिर्तिक रूप से जो नदी बह रही है उसको हम लोग बांध बना के रोक दिये नदी की धारा रुकेगी तो उसमें जो मलवा आ रहा था तेजी से वो उसके बेसीन को नदी बेसीन को वो जम भरने लगा वहां पर नदी के बेसिन को जब मलवा भर देगा तो क्या होगा नदी के जीव जनतू जह है वहां पर भ्रमन करने में उन्हें परेशानी होगी उन्हें भोजन सही तरीके से नहीं मिलेगा उनकी प्रजनन में परेशानी होगी तो इस तरह की परेशानिया उत्पन हो जाती है बहुत देशीय प्रियोजना से बाढ की समस्या भी उत्पन होती है इसी प्रियोजना से जो है इस प्रियोजना में जो है आसपास के जितने भी ग्रामिन हैं उनको वहां से विस्थापित होना पड़ता है सबसे बड़ी समस्या उन लोगों के साथ यह उत् भावना बढ़ जाती है भारत में कहीं देखा भी गया है इसके लिए ठीक है बच्चों तो यह दिर्गुतरिये प्रस्ण आपको इस तरह से आपको लिखना पड़ेगा उसके लगुतरिये प्रस्ण बहुत सारे आएंगे जैसे कि भारत के किन भागों में नदी डेल्टा का विकास हुआ यहां की मिर्दा की क्या विशेष्टा है यह प्रस्ण आ चुके हैं और आने की पूर्ण संभावना है नदी डेल्टा लगुतरिये प्रस्ण में बचों आपको टू दपॉइंट लिखना क्यों कि क्योंकि 50 से 60 सब्दों में आपको उतर देना है बस पहला ला हुआ है भारत का पुरवी तट्ये च्छेत रही है ठीक है यह जो है जलोड मिर्दा का भाग है और काफी उपजाओ होता है बस इतना लिखेंगे 50-60 सब्दों हो जाएंगे बैटके गिनना नहीं बस 50-60 सब्दों हो गए उसको लो कर लिए ठीक है उसके दूसरा सवाल यह भी आ सकता है जलोड मिर्दा से आप क्या समझते हैं इस मिर्दा में कौन कौन सी फसले उगाई जाती है बार बार कर रहे हैं बच्छो कि जलोड मिर्दा काली मिर्दा आपके एक्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कोश्चन है ठीक है तो इस पर आप पूरी तरह त चैप्टर ले के आऊंगा अब इस सेशन को आगे बढ़ाएंगे हिस्ट्री के समाजिक विग्यान में इतिहास के धन्यवाद वच्चों अब मैं नेक्स पार्ट में जो आज समाजिक विग्यान का इतिहास विशाय लेकर के आया हूं मैं राकेश कुमार सत्यवंति उच्व परान आपको मैं प्रकास डालने का प्रयास करूंगा कि इस इकाई से जो प्रस्न पूछे जाते हैं बारशिक मादमिक परिक्षा में उस पे कौन-कौन से टॉपिक को आपको कभर करना है तो इसमें हम देखेंगे क्या कि इस इकाई की अंतरगत जो केंद्र बिंदु अपन से इसंदों का उत्तर को उधा Lex ran के रूप में आपके सामने परस्तुत करेंगे उसे आपakो सम bringt होगा और फिर आप अपने प्रिक्षाओं में उसे लिख करके अपनी अपिक्षाओं पर खराशा थना होगा तो आगए अब हम चलते हैं प्रिक्रियाय संपार्ग होती है स्ए वेवस्था को हम अर्थ वेवस्था काते हैं और उसी के उपर आजीव का निर्वर करती है तो किसी भी राष्ट के लिए अर्थ वेवस्था का जो मूख धारा होता है वो होता है आपका उध्योग और क्रीशी जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सर्व पर्थम इंग्लेंड में अधोगी करांती हुई और 1750 इसवी से पहले वहां 80% जो अर्थवेवस्था थी वो क्रिसी पराधारी थी कोटर उद्योग पर्याधारी थी लेकिन जब अधोगी करांती हुई उसके बाद वहां पे अधोगी करन प्रारंब हुए अधोगी करन प्रारंब होने के उपरांत वहां पे वहां की जो आजीव का जो विवस्था था उस पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा और फिर जाकर के वहां पर भी बहुत सारे संगठनों का निर्मार हुआ अब हम चलते हैं मुख बिंदु पर कि इस चैप्टर के अंतरगत कौन-कौन से टॉपिक पे आपको प्रस्न पूछे जाते हैं तो सबसे पहला है आधोगी करन आधोगी करन उस प्रक्रिया को कहा जाता है जिसमें की बस्तूओं का उत्पादन मसीनों के द्वारा कारखानों में की जाती है और आधोगी करन प्रक्रिया के द्वारान बहुत सारे उध्योग उत्पन हुए उध्योग की इस्थिति में होने लगी कॉ सब्सक्राइब आद्धोगी करन के कारण दुसरा पॉंट बनते हैं यह प्रस्न पूच्छे जाते हैंcrire अब इसके बाद आधोगी करन के परिणाम से समंधित प्रस्न पूच्छे जाते हैं उसके बाद आता है उपनिवेश कहां हुए इसके बारे में पूछा जाता है तो उसके बारे में आप आपको हम detail आगे slide के माध्यम से भी दिखा सकते हैं आप देखेंगे सुनेंगे केवल और जो लिखा हुआ चीज है आपको description box में आपको मिल जाएगा तो केवल आप सुनें और ध्यान से सुन कर अपने जो छमता है इस अध्याइ के अंतरगत जो प्रस्न पूछे जाएंगे उसकी समझ आप अपने आप में विक्सित करें । देखेंगे क्या कि अध्योगी करण के कारण कौन-कौन से थी तो अध्यकरण के कारण में आप देखेंगे क्या अधसकता अविस्कार की जन्नी कारण बने, न rhetoric, कोंले वं लोहे की प्रचुडता थी, वह भी कारण बना, फैक्ट्री प्रनाली में दक्राहhouse narrow interaction тот Srώan बहुत सरल सहलं तरीके से प्रारंव और लोगोगिया शक्ताओं को बहुत नरल सहलं तरीके से घुर्टी करने में ऊस्षय उफिरनाम के वारे में का देकेंगे किस सबसे पहले नगरों का विकास हुआ, नगरों की विकास तीवरगती से होना परारंब हो गया, कोटिर उद्ध्यों का समापपन हुआ, पतन हो गया, जिससे की बहुत सारे लोगों की रोजी रोटी छिन गई और आजीव का बहुत परभावित हुई, तीसरा जो परिणाम निकल करके सामने आए, समराज जबाद की इस्तिति उत्पन हो गई, सभी अपने अपने उपनिवेश अस्थापित करने की होल मचाने लगे, समाज में वर्ग विभाजन और एक बुर्जुवा वर्ग का उदय हुआ, फैक्ट्री मजदूर का जन्म हुआ, और सलम पत्ति की शुरुआत हुई, अधोगी करन के कारण, परिणाम में जदी देखा जा, जब अधोगी करन हुए, उसके बाद इन सितियों का उत्पति हुई, या इन सितियों का विकास तिवर्गति से हुआ, अब एक प्रस्ण पूछा जाता है उपनिवेस से, कि उपनिवेस वाद क्या है, या उपनिवेस वाद से आप क्या समझते हैं, तो उपनिवेस वाद से आप क्या समझते हैं, मैं आप लोग बनन करेंगे, कि अधोगी करन्ती के बाद, जब बश्तूओं का उत्पादन अध जर्मनी, फ्रांस, पुर्तेगाल, डेर्मार्क जहां पर उध्योग बहुत तीब्रगती से विक्षित हुए और उनका अधोगी करन हुआ उसके बाद उनको बाजार किया विसकता पड़ी और वही बाजार की खोज के लिए वह अन्य देशों में अपना उपनिवेश स्थाप कर दी, जिसके कारण उपनिवेश वाद बहुत तीब्रगती से होने लगे, तो उपनिवेश वाद के अंतरगत यह चर्चा करेंगे और उसका अंसर देंगे, अब आ गया क्या, कि हम लोग बोले थे अविसकार से सम्मंधित, और किसने कौन से मसीन का विसकार किया, यह भी प्रस्न पूछा जाता है अब्जेक्टिव में, और इस चैप्टर से एक या दो प्रस्न निश्चित रूप से होते हैं, दो से तीन भी हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ डेट से सम्मंधित प्रस्न पूछे जाते हैं, और वो एक होता है विसकार से सम्मंधित, और एक होता है भ spinning frame एक मसीन है जो की जलवास पे चलता है वह सूती वस्त्र या वस्त्र के निर्मान में उसका उपयोग होता है उसने अविस्कार किया spinning frame का 1770 में James Hargreaves ने spinning jenny का उपयोग किया ये पिछले साल प्रिक्षा में पूछा जा चुका है कि spinning jenny का spinning jenny का विस्कार किस ने किया तो James Hargreaves ने किया और कब किया 1907 इस्वी में किया आप देखेंगे 1773 इस्वी में 1773 इस्वी में फ्लाइंग सटल का विस्कार हुआ और इसके अविस्कारक थे जौन के समझ गया और उसी तरह से 1789 इस्वी में सैम्गल क्रम्टन ने अस्मेनिंग मियूल का अविस्कार किया और यह बहुत तीव्रगति से सूथ काटने का मशीन था 1789 इस्वी में सैम्गल क्रम्टन ने अविस्कार किया और 1785 में एड्मेंट कार्ट राइट ने एक बहुत ही ब्लूम पावर ब्लूम करके एक मसीन का अविस्कार किया जो की बहुत ही सूथ काटने वाले लोगों के लिए बर्दान स्जिद हुआ जिसको करगा पावर लूम करके करगा का अविस्कार किया जिससे की जो लाहा जो कपड़ा बुनते थे उनके लिए बहुत सहुलियत हो गई और वो आसानी तरीके से कपड़ा बुनने में सफल हुए इस तरह से एक और क्रांती कारी अविस्कार हुआ वो होगा कपड़े की छपाई का बेनर ने 1785 इसविए में ही बेनर ने कपड़े छपाई की अविस्कार किया तो यह है अविस्कार जो कपड़े साधे आते थे पहले बस बुन करके उसमें अब छपाई होने लगे जिसकी गुनवाता और उसकी जो सुन्दरता थी वो बढ़ गई जिसके कारण उसकी मांग लोगों में बढ़ी इस तरह से जब देखेंगे आगे चल करके तो इस तरह के अविस्कार हुए एक और अविस्कार हुआ जो पिछले परिक्षाओं में पूछा गया है 1815 इस विका जो उसके अंदर खुदाई करते थे लोग उस खुदाई में प्रकास किया वेसकता थी तो उसने स्यव्टी लेंप की अविस्कार किया और उस अविस्कार के द्वारा खानों में जो काम करने की गती हुई उसमें तेजी लाइ गई और एक लोह उध्योग को बढ़ावा देने तो भारत में जब चर्चा करेंगे तो भारत में सरवपर्थ हम वस्त्र मिल का अस्थापना या जो कपड़े की मिल थी उसकी अस्थापना कब की गई यह भी प्रस्ण पूछा गया है जो हम इस बिंदू में आज जो बिंदू पर हम आपको प्रकास डाल रहे हैं वह पीछले प्रक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और इस चैप्टर के लिए महत्पूर्ण बिंदू है इसलिए आपके बीच लाया गया है उस पर प्रकास डाला जा रहा है कि ताकि आप इनको कम समय में अभ्यास करके अपनी प्रक्षाओं में सफलता प्राप्त कर सकें तो इस तर 1907 इस्वी में जमसेद जी ताटा के द्वारा बिहार के साक्षी नामकस्थान पर ताटा अंडर स्टील कमपनी की अस्थापना की गई यह भी प्रस्न पूछे गया है ताटा हाइड्रो एलेक्रिक पावर स्टेशन की अस्थापना कब हुई 1910 इस्वी में जमसेद जी अस्थील कमपनिया लौह उस्पात की कमपनिया अस्थापित की गई भिलाई राउल किला और दुरगापुर में उस समय रूस पास्टिमी जर्मनी और बिर्टेन के समझाता से यह कमपनिया अस्थापित की गई और आज के बरतमान समय में साथ लौह उस्पात उध्योग अ खुझवरया आइर prompts और अस्टील कंपणि भद्रावति करनाट laboral stil company चō्वाल प्लांटर धुछ भिलाई स्टिल प्लांड भिलाई भोकारो यह इसे भी प्रसुम्स पूच्छे जा गयो भारत में इसपात कंपनी का नाम लिखें लाह एनव इसपात कंपनी का नाम लिखें तो उसमें भी आता है लेकिन यह ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपको ज्यान के लिए इसमें केवल बता दिया गया है अब 1814 इसवी का घटना जो की सरवपर्थम भारत में कोईला उद्योग अस्थापित किया गया था यह प्रस्न पूछे गया है उसके बाद देखेंगे भारत में 1895 में जो बैंक की भूमिका रही उद्योग को अस्थापित करने में आर्थिक जो गतिवीधिया थी उसको वो संचालित करने में अहम भूमिका निभाई जिसमें की कभी-कभी प्रस्न पूछे जाते हैं कि बैंक की अस्थापना कब हुई तो भारत में 1895 में पंजाब नेशनल बैंक की अस्थापना हुई, 1906 में बैंक आफ इंडिया की अस्थापना हुई, 1907 में इंडियन बैंक की अस्थापना हुई, 1911 में सेंटल बैंक की अस्थापना हुई, 1917 में दबैंक आफ नसूर तथा जॉइंट अस्थापना हुई तो इस तरह से बैंक के अस्थापना के वारे में भी आप लोग समझ लेंगे कि कब किसका अस्थापना हुआ और वह बैंक उध्योग को अस्थापित करने में या फिर अर्थिक गतिविधी लेंदेन में इसकी अहम भूमिका रही अब इसी तरह से देखेंगे कि यह कोश्चन पूछा जा चुका है कि 1918 इसे में इंगलेंड कि सभी इस्तिरी पुरुस जो ब्यस्कते हैं जो नागरिक बन चुके थे उनको मताधिकार का अधिकार दिया गया यह प्रस्ण पिछले एक्जाम में पूछा जा चुका है कि इंगलेंड में इस्तिरी और पुरुसों का मताधिकार देने का कब अधिकार प्राप्थ हुआ तो वह है 1918 में उसी तरह से भारत में पहला फैक्ट्री आक्ट कब लागू हुआ 1881 में और अखिल भारतिये ट्रेड इूनियन कांग्रिस की अस्थापना कब हुई तो 31 सक्टूर उनीशाओ बीशी स्वी को जिसके पर्थम अध्यच के रूप में लाला लाजपात्रा बनाए गए और उसी 147 जवाजादी मिली उसके बाद अखिल भारतिये ट्रेड इूनियन तीन भागों में विभक्त हो गया उसका भी फूल फॉर्म पूछा जाता है कि इंडियन नेशनल ट्रेड इूनियन कांग्रिस हिंद मजदूर संग और उनाइटेड ट्रेड इूनियन कांग्रिस तीन भा और सरकार द्वारत स्रम आयोग का गठन कब हुआ? 1962 में तो इस तरह से जब आप देखेंगे एक कोश्चन और जो आता है फूल फॉर्म के रूप में पूछा जाता है कि इसका फूल फॉर्म बताइए तो इसमें आता है AITUC तो All India Trade Union Congress एक आता है ILO का फूल फॉर्म जिसका ह होता है International Labour Organization अंतराश्टिय श्रमिक संगठन और तीसरा आता है इंटक का Indian National Trade Union Congress यह भारत में अभी बरतवान भारत में भी यह स्थापित है और समय समय पर स्रमिकों का मांग उठाता है और स्रमिक उसके अंतरगत अपना जो मांग होता है और रखते हैं और सरकार के समख्ष अपनी आवेदन प्रस्तूत करते हैं, अब यहां पर हम दो लगु उतर ये प्रस्न लेकर के आए हैं, उसको आप देखेंगे और किस तरह से उतर दिया गया है, इसे देखेंगे, इसमें है पहला आधोगी करन से आप क्या समझते हैं, मैंने फूरु में बताया कि आधोगी कर के बारे में जब लिखेंगे, तो उसमें लिखेंगे कि वह एक ऐसी प्रक्रिया है, जिसमें उद्योगु अस्थापित किये गए, या बस्तूओं का निर्मान मसीन के द्वारा होने लगा, और बड़े पैमाने पर कारखानों में इसकी उत्पादन होने लगी, और यही प् छोटे-छोटे घरों में रहते थे, जिनके पास सुविधा नहीं थे, और वो सुविधा भीहीन लोग थे, उनके सामने ना खाने के लिए दो वक्त का भोजन था, तो इस तरह से वह छोटे मकानों में रहते थे, और उनके सामने न बिजली की सुविधा प्रयाप्त मात्रा में थी और इस तरह से company के नजदीक छोटे छटे घरों में निर्मान करके वो रहने लगे और इस तरह से इसका सलमपत्ति का निर्मान हुआ और कहा जाए तो अधोगी करन के कारण ही सलमपत्ति का शुरुआत हुआ ठीक है तो आप प्रस्ण में देख लेंगे आपको descriptive जो एक चीज जो है description box में जाके click करेंगे तो वहां आपको यह मिल जाएगा इसी तरह से आप देखेंगे इसका एक चित्र के माध्यम से हम दिखाए हैं लेकिन असपस्ट नहीं आ रहा है कि छोटे-छोटे बस्तियां हैं गंदी बस्तियां है और इन्ही एरियाज में जो मजदूर रहते थे और इसी को सलंब पदिती कहा गया है इसके आगे जब देखेंगे क्या दिरगुतरिय प्रस्णों में मैं कारण और परिणाम के बारे में चर्चा किया हूं और इसको भी आप देख लेंगे तो वहां पर मैं केबल बिंदू बताया था और यहां पर आप आपको उसके अंतरकत ब्याख्या करने हैं कि आपको दो लाइन में ब्याख्या करके बताना है और कभी आप जब लॉंग टर्म जो कोस्चन होता है दिरगुतरिय कोस्चन आप लिखेंगे तो सबसे पहले उसकी भूमिका को डालेंगे कि उसका मतलब क्या होता है उसका अर् परश तरीके से देख सकते हैं जैसे देखिए अब माल्या चौथा कारण रहा फैक्ट्री परणाली की सुरुआत तो इसमें हमने लिखा उध्योग अस्थापित होने से फैक्ट्री परणाली प्रारंब हुई बस्तूओं का ब्रहत पैमाने पर उत्पादन के लिए विभिन उध्योगों की अब सकता ने फैक्ट्री परणाली का जन्म हुआ इसके कारण और दोगी गती तीवर गती से बिक्सित हुए तो छोटे-छोटे आपको टॉपिक दो वाक्यों में तीन वाक्यों में उसको डील करना होगा ब्याख्या करके रखना होगा और यह चीज आपको समझ लेंगे ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग आपकी समझ और इसमें विक्सित हो सके दूसरा जो कोश्चन है अधोगी करन के परिणाम सरूफ होने वाले परिवर्तन यह जो दो कोश्चन हमने दिया है हो सकता है कि एक कोश्चन आपके प्रिक्षा में आ जाए बहुत है इसलिए आप इसको ध्यान से देख लेंगे समझ लेंगे और आप अपनी भासा में भी इसका उत्तर दे पाएंगे मौडल उत्तर इसलिए आपको सामने प्रस्तूत किया गया है ठीक इसी प्रकार लगूतर यह प्रस्ण जो पहले भी हम आपको चर्चा कर चुके हैं तो आपको किस तरह से प्रस्ण पूछे गए हैं या सारे प्रस्ण आपके परिक्षाओं में पूछे जा चुके हैं पूर्व के प्रिक्षाओं में और इसपर भी आप लोग अभ्यास करेंगे और देख करके समझ लेंगे कि कौन सा हमको याद रखना याद करने का ट्रीक जो ह आपको देखेंगे कि जो अविस्कार है कुछ-कुछ अविस्कार ऐसा है कि अविस्कारक के नाम के साथ उस मसीन का नाम भी कहीं न कहीं जुड़ा हुआ है तो जैसे उसका उदारन के तौर पर आप देखेंगे क्या जैंस मियूल करके है आपका अभी जो चर्चा चल रही थी इंग्लेंड में प्रूसों का ब्यास्क मताधिकार का प्रयोग कब प्राप्थ हुआ तो यह 1918 इसमें में यह प्रस में पूछा जा चुका है जमसेदी टाटा के दौरा आयरन अनसील कंपानी के स्थापना कब हुई 1937 में तो इस तरह से आप लोग इसका अभ्यास करेंगे और समझ लेंगे और मैं आसा करता हूँ कि आप इस चैप्टर से प्रस्ण जो आते हैं मैं इसमें पूरा जिकर कर चुका हूँ और इसके अंतरगत जो प्रस्ण आते हैं सभी प्रस्णों को मैं यहां पर रखने का प स्वस्त रहें आप परिक्षा की तैयारी में तलीन रहें आप परिक्षाओं में अच्छे नम्बरों से पास हो इसी सुभ कामना के साथ मैं आज इस सत्र का समाप्त करता हूं अगले सत्र में मैं सहरी करन और सहरी जीवन के बारे में बलाऊंगा उसको आप अध्यन कर लेंगे उसके अंतरगत मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सा इंपॉर्टिट टॉपिक है कौन कौन सा आपको कवर करना है धन्यवाद